कुछ दिनों पहले ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी की ओर से कोरोना वायरस की वैक्सीन के ट्रायल को लेकर भले ही बड़ी कामयाबी मिली हो, लेकिन सोशल मीडिया पर इसके बारे में कई गलत दावे किए जा रहे हैं. वैक्सीन के सुरक्षित होने को लेकर गुमराह करने वाली कई तरह की बातें सोशल मीडिया पर फैलाई जा रही हैं. हाल के सालों में टीकाकरण के विरोध में चलाए जा रहे ऑनलाइन अभियान ने जोर पकड़ लिया है और अब इसका निशाना कोरोना वायरस के वैक्सीन के दावों पर केंद्रित हो चुका है. सोशल मीडिया पर इन दिनों एक वीडियो खूब चल रहा है जो कथित तौर पर ऑस्टिओपैथ कैरी मडेज का बताया जाता है. इसमें कोरोना वायरस के वैक्सीन से जुड़े गलत दावे किए गए हैं. इस वीडियो में यह भी दावा किया गया है कि कोरोना वायरस का वैक्सीन डी एन ए में बदलाव ला देगा. वीडियो में कहा गया है, कोविड नाइनटीन का वैक्सीन इस तरह से बनाया जा रहा है जो हमें अनुवांशिक तौर पर बदल देगा. वीडियो में वो बिना किसी प्रमाण के ये भी दावा करती हैं कि वैक्सीन हमें किसी आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के इंटरफेस से भी जोड़ देगा. ये दावा पूरी तरह गलत है. डब्ल्यू एच ओ के मुताबिक अभी दुनिया भर में कोरोना वायरस के पच्चीस अलग अलग वैक्सीनों का ट्रायल चल रहा है, लेकिन इनमें से कोई भी इंसानों के डी एन ए को प्रभावित नहीं करने वाला है और ना ही किसी आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के इंटरफेस से जोड़ने की तकनीक उसमें मौजूद है. वैक्सीन इस तरह से बनाए जाते हैं कि वो हमारे इम्यून सिस्टम को वायरस से लड़ने के लिए तैयार करें. कैरी मडेज कई और भी गलत दावे करती हैं. इनमें से एक दावा उनका यह भी है कि वैक्सीन के ट्रायल के दौरान इसके सुरक्षित होने को लेकर किसी भी वैज्ञानिक प्रोटोकॉल का पालन नहीं किया जा रहा है. B B C online health editor Michelle Roberts कहती हैं, इस्तेमाल के लिए अपनाए जाने से पहले नए वैक्सीन के सुरक्षित होने को लेकर पूरी सावधानियां बरती जाती हैं और सभी मापदंडों का पालन किया जाता है. बीबीसी ने कैरी से उनके दावों को लेकर संपर्क करने की कोशिश की, लेकिन उनकी तरफ से कोई प्रतिक्रिया अब तक नहीं आई है. सबसे पहले इसे जून में यूट्यूब पर डाला गया था, वहां इसे तीन लाख से ज्यादा लोगों ने देखा है. अब इसे फेसबुक और इंस्टाग्राम पर भी खूब देखा जा रहा है. दक्षिण अफ्रीका की एक वैज्ञानिक सारा डाउन्स बताती हैं कि उनकी मां ने सबसे पहले ये वीडियो उन्हें दिखाया था. उनकी मां जिस प्रेयर ग्रुप से जुड़ी हैं वहां ये वीडियो खूब शेयर किया गया था. उन्होंने इसके बाद इस ग्रुप में उस वीडियो में किए गए कई दावों की पोल खोलती अपनी जानकारियां शेयर की. वो कहती हैं, अब ग्रुप में सही सही जानकारी उन लोगों को मिली है जिसे लेकर मैं बहुत खुश हूँ. जब ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी की ओर से किए जा रहे वैक्सीन ट्रायल के शुरुआती नतीजों की खबर प्रकाशित हुई थी तो कई फेसबुक ग्रुप में कोरोना वायरस के वैक्सीन को लेकर बहस शुरू हो गई थी. कुछ फेसबुक यूजर ने लिखा कि उन्हें वैक्सीन नहीं चाहिए क्योंकि उन्हें लगता है कि वो गिनी पिग की तरह इस्तेमाल किए जाएंगे और बेपरवाह रफ्तार के साथ इसका उत्पादन किया जाएगा. वैक्सीन को विकसित करने की जल्दबाजी की वजह से इसके सुरक्षित होने को लेकर आशंकाएं जताई जा रही हैं. लेकिन ऑक्सफोर्ड वैक्सीन ग्रुप के प्रमुख प्रोफेसर एंड्रयू पोलार्ड ने बीबीसी को बताया है कि वैक्सीन के ट्रायल से संबंधित सभी सुरक्षा प्रक्रियाओं को अपनाया जा रहा है. जिन देशों में वैक्सीन के ट्रायल हो रहे हैं वहां नियामकों के सुरक्षा रिपोर्ट्स का भी ख्याल रखा जा रहा है. पहले दो चरण का ट्रायल तेजी से इसलिए हो सका क्योंकि कोरोना वायरस की वैक्सीन पर ऑक्सफोर्ड में पहले से ही कई काम हो चुके थे. वैक्सीन की जरूरत को देखते हुए प्रशासनिक और फंडिंग के स्तर पर तेजी से काम हो सका और वॉलंटियर खोजने में ज्यादा वक्त नहीं देना पड़ा. प्रोफेसर पोलार्ड कहते हैं कि ट्रायल जब तीसरे चरण में पहुंचेगा तब साइड इफेक्ट की पड़ताल करने के लिए हजारों वॉलंटियर की जरूरत पड़ेगी. पहले दो चरण में कोई खतरनाक साइड इफेक्ट देखने को नहीं मिला है. जिन लोगों पर वैक्सीन का ट्रायल हुआ है उनमें से करीब सोलह से अठारह प्रतिशत में सिर्फ मामूली बुखार देखने को मिला.
शोधकर्ताओं का कहना है कि इस साइड इफेक्ट को पैरासिटामोल की मदद से ठीक किया जा सकता है. जब ऑक्सफोर्ड में चल रहे वैक्सीन ट्रायल की शुरुआत हुई थी तो ये दावा भी किया गया था कि पहला वॉलंटियर ट्रायल के दौरान मर गया है, लेकिन ये दावा भी गलत पाया गया और बीबीसी के मेडिकल संवाददाता फर्गुस वॉल्श ने उस वॉलंटियर का इंटरव्यू कर इसे तत्काल खारिज कर दिया था. उन्नीस सौ अठारह में आए स्पेनिश फ्लू में वैक्सीन की वजह से पांच करोड़ लोगों के मरने से जुड़ा मीम सोशल मीडिया पर कई दिनों से छाया हुआ है, जो पूरी तरह से गलत जानकारी है. U S Centers for Disease Control का कहना है कि सबसे पहले तो उस वक्त कोई वैक्सीन था ही नहीं. जाने माने इतिहासकार और लेखक मार्क हॉनिंग्सबॉम का कहना है कि ब्रिटेन और अमेरिका के वैज्ञानिक उस वक्त तक मामूली बैक्टीरियल वैक्सीन पर काम कर रहे थे, लेकिन आज की तरह कोई वैक्सीन तब तक मिला नहीं था. उस वक्त किसी को भी ये नहीं पता था कि ये इन्फ्लुएंजा कोई वायरस था. उस वक्त स्पेनिश फ्लू से लोगों के मरने के दो कारण थे, एक तो फ्लू के संक्रमण से और दूसरा संक्रमण के दौरान इम्यून सिस्टम पर अत्यधिक जोर पड़ने से फेफड़ों में पानी भरने की वजह से.